Hello guys, welcome to the YouTube channel Spread Knowledge, and today we are going to discuss about the important update of HPTET. So guys, हम सबको पता है कि HPTET का जो नवंबर की नोटिफिकेशन है नवंबर 2020 की, वो धर्मशाला बोर्ड ने निकाल दी है और अब उसका लास्ट जो एक हफ़्ता है वो बचा है उसको फिलअप करने के लिए। तो आप जल्दी से जो एच पी बोर्ड की वेबसाइट है H P, H P Bose dot O R G, उस पर जाके आप फिल इन करें इसको और अपना जो HPTET का Form है उसको जल्दी से भर दें ताकि आप लास्ट टाइम में आपको दिक्कत ना आए। तो गाइज़ ये ध्यान रखें कि लास्ट जो एक हफ़्ता होता है उसमें प्रॉब्लम आती है फिलअप करने में। अगर आप लास्ट टाइम का वेट करेंगे तो कई बार जो है वेबसाइट डाउन हो जाती है, उनकी सर्वर जो है काम नहीं करता है, जैसे लास्ट टाइम में भी हुआ था। तो इस तरह से आप जो है लास्ट टाइम का वेट ना करें और जल्दी से अपना Form भरें HPTET का नवंबर 2020 का। तो हम जो है कुछ डिटेल्स के बारे में भी बात करेंगे कि जो नोटिफिकेशन आई थी उसमें क्या-क्या बातें उन्होंने बता बोली हुई हैं, क्या इंफॉर्मेशन दी है बोर्ड वालों ने, या फिर जो पैटर्न रहेगा वो किस तरीके से रहेगा। तो हम बात करते हैं कि आपका कौन-कौन से सब्जेक्ट के लिए हमारे पास टेट एच पी बोर्ड द्वारा आयोजित किया जाता है। तो ये T G T arts, T G T medical, T G T non medical, Shastri के लिए, लैंग्वेज टीचर के लिए, जे बी टी के लिए, या फिर जिन्होंने डी एल एड जिसको कहते हैं उनके जो डिप्लोमा होल्डर्स हैं, D L Ed elementary education में डिप्लोमा होल्डर्स, पंजाबी के टीचर, उर्दू के टीचर, तो इन सब के लिए टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है। अगर उनको स्कूल में अगर काम करना है टेंथ लेवल तक, अप टू सेकेंडरी लेवल तक। तो बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन जो हिमाचल प्रदेश का है वो इसको कंडक्ट करवाता है। इसका जो है टेलीफोन आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अगर कोई भी प्रॉब्लम आपको आती है। स्क्रीन पे जो टेलीफोन नंबर है और इनकी वेबसाइट है W W W dot H P bose dot O R G और ये इनकी मेल है, ऑफिशियल मेल। अगर कोई भी प्रॉब्लम आपको टेट से रिलेटेड है, H P bose TET at the rate Gmail dot com. यही, ये सब जो है डेट ऑफ सबमिशन इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन की नाइनटीन टेन ट्वेंटी ट्वेंटी से शुरू हुई है और लास्ट डेट इसकी सबमिशन की पाँच नवंबर है ट्वेंटी ट्वेंटी और ग्यारह बजे रात, रात को ग्यारह बजे उनसठ मिनट तक ये रिसीव किए जाएंगे Form. और उसके बाद जो है आपसे लेट फ़ीस ली जाएगी अगले पाँच दिन तक, छः से दस तारीख तक। अगर आप Form नहीं भर पाए आपको लेट फ़ीस देनी पड़ेगी थ्री हंड्रेड, तब आप Form भर सकते हैं।
तो करेक्शन आपने अगर करनी है किसी पर्टिकुलर आपके जो पर्टिकुलर्स आपने फॉर्म में भरे हैं तो आप ग्यारह और बारह को बारह रात बारह तारीख तक रात को बारह बजे तक आप उन पर्टिकुलर्स में करेक्शन कर सकते हैं। और ये जो वही है जो पीछे हमें डिटेल दी गई थी कि वेबसाइट और ईमेल साथ में फ़ोन नंबर जहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये भी उन्हीं के कोई कांटेक्ट के लिए कोई प्रॉब्लम आपको आती है तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं इन नंबर्स पे। इंपॉर्टेंट डेट्स जो है वो हमने यहाँ पे पीछे भी पढ़ ली हैं कि नाइनटीन टेन को ये रिलीज़ हुई थी और पाँच नवंबर तक है ये लास्ट डेट और विदाउट लेट फ़ी है। अगर लेट फ़ी के साथ आप छः से दस तक भी कर सकते हैं तारीख तक, छः नवंबर से दस नवंबर के बीच में, और ग्यारह और बारह को आप करेक्शन कर सकते हैं। और चार दिन पहले जब आपका एग्ज़ाम होगा उससे पहले आपको एडमिट कार्ड अपलोड हो जाएगा वेबसाइट पे, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो टेंटेटिव डेट्स हैं वो क्या हैं, इसकी शेड्यूल ऑफ द एग्ज़ामिनेशन क्या है। तो jbt tet जो है उनतीस नवंबर को इन्होंने रखा है दस से सुबह की मॉर्निंग शिफ्ट में दस से साढ़े बारह बजे के बीच में ढाई घंटे का ये एग्ज़ाम है। और जो shastri tet है वो उनतीस नवंबर को ही इन्होंने रखा हुआ है और उसमें जो है दो बजे से ढाई दो बजे से इन साढ़े चार बजे के बीच में ढाई घंटे का एग्ज़ाम है। टीजीटी नॉन मेडिकल टेट की बात करें तो छः दिसंबर से छः दिसंबर को ही मॉर्निंग शिफ्ट में रखा गया है और उसी दिन को लैंग्वेज टीचर का टेट रखा गया है छः नौ दिसंबर को। छः दिसंबर को टीजीटी नॉन मेडिकल, छः दिसंबर को लैंग्वेज टीचर। तो एक मॉर्निंग में है जो नॉन मेडिकल का है और लैंग्वेज टीचर का इवनिंग शिफ्ट में दो से साढ़े चार बजे के बीच में। दोनों ही पेपर जो है ढाई ढाई घंटे के हैं। टीजीटी आर्ट्स का जो टेट है वो बारह से बारह दिसंबर को रखा गया है दस से साढ़े बारह के बीच में। और टीजीटी मेडिकल का जो टेट का एग्ज़ाम है वो भी बारह को रखा गया है इवनिंग शिफ्ट में दो से साढ़े चार के बीच में। पंजाबी टेट और उर्दू टेट तेरह दिसंबर को रखे गए हैं। पंजाबी टेट मॉर्निंग शिफ्ट में दस से साढ़े बारह के बीच में ढाई घंटे का एग्ज़ाम, और उर्दू का तेरह दिसंबर को इवनिंग शिफ्ट में दो से साढ़े चार के बीच में, ये भी ढाई घंटे का एग्ज़ाम है। अगर हम बात करें कि आपको मोड ऑफ एप्लीकेशन की, तो वो आप ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन ये है कि फ़ोटोग्राफ का साइज़ जो है आपको क्रॉप करके ट्वेंटी के बी से रिड्यूस करना पड़ेगा। और डायमेंशन इन्होंने मेंशन कर रखी है कि three point five centimetre width होनी चाहिए और फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए। और सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट जो है वो लेस देन फिफ्टीन के बी होना चाहिए। और दोनों फोटोग्राफ और जो कैंडिडेट का सिग्नेचर है उनका जो फाइल फॉर्मेट होना चाहिए इमेज का वो जे पी जी फॉर्मेट होना चाहिए और पंद्रह के बी से कम होना चाहिए सिग्नेचर का जो फाइल साइज़ है। और इमेज साइज़ जो होगा वो फिफ्टीन के बी से लेस होना चाहिए और डायमेंशन होनी चाहिए three point five centimetre into one point five centimetre only. तो ये इसकी स्पेसिफिकेशन थी जो हमें फ़ाइल का साइज़ हमें चाहिए था फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर के लिए, जो हमें अपलोड करना है वेबसाइट पे। पेमेंट आप इंटरनेट के थ्रू नेट बैंकिंग या फिर डेबिट या क्रेडिट कार्ड के थ्रू करवा सकते हैं। उसके बाद आप अपना प्रिंट आउट फॉर्म को, जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। जो फ़ीस रहेगी वो जनरल और उनकी सब कैटेगरीज के लिए एट हंड्रेड रुपीज़ है, जबकि ओबीसी और एससी एसटी या फिर फिज़िकल हैंडीकैप जो कैंडिडेट्स हैं वहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ है इसकी। ये जो डेट्स हैं करेक्शन अपडेट अपडेट करने के लिए डिटेल्स में वो इलेवन और ट्वेल्थ नवंबर को है। टीचर जो है, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट ये जो है एट सब्जेक्ट्स में या एट उसमें एट पेपर्स अलग अलग कंडक्ट कराए जाते हैं। और मिनिमम इसमें एलिजिबिलिटी जो है वो यहाँ पे मेंशन करी गई है, आप प्रॉस्पेक्ट प्रैक्टिस से उसको देख सकते हैं कि जेबीटी के लिए डीएलएड चाहिए और नॉन मेडिकल के लिए बीएड आपको, या टीजीटी जो नॉन मेडिकल या फिर आर्ट्स या फिर जो मेडिकल है उसके लिए आपको बीएड चाहिए, बैचलर प्लस बीएड। तो pattern of the teacher eligibility test क्या रहेगा, तो इसमें जो है 150 मार्क्स का हर एक पेपर रहता है और 150 मार्क्स मिनट्स में ही इसको अटैम्प्ट करना होता है, यानी कि टू आवर्स थर्टी सेकेंड में ही इसको अटैम्प्ट करना होता है। और 60% जो है इसका मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है और यहाँ पे आपको कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है इस पेपर में। और करेक्ट आंसर के लिए आपको वन मार्क मिलता है और आप जो है ब्लैक और ब्लू पॉइंट से वहाँ पे ऑप्शन जो फिलअप कर सकते हैं ओ एम आर शीट में। तो टीजीटी का जो पैटर्न रहेगा तो वो इस तरीके से रहेगा कि सेक्शन जो टीजीटीज़ के लिए जो आर्ट्स नॉन मेडिकल और टीजीटी मेडिकल के लिए जो है, जो पहला है, पहला सेक्शन रहेगा वो रहेगा थर्टी क्वेश्चन का और वन टू थर्टी इसमें क्वेश्चन नंबर होंगे और वो जो है section child psychology, development, pedagogy और टीचिंग लर्निंग प्रोसेसेस से रिलेटेड होगा। जितनी भी इंफॉर्मेशन आप गेन कर सकते हैं, जितनी नॉलेज गेन कर सकते हैं इसके रिगार्डिंग बीएड में या फिर जे बी बी एड में जो आपने पढ़ा होगा उस लेवल का आपसे पूछा जाएगा पहले सेक्शन में। सेकंड सेक्शन में थर्टी वन से सिक्सटी तक जनरल अवेयरनेस पूछी जाएगी, including the Himachal Pradesh current affair और एनवायरमेंटल स्टडीज़ के रिगार्डिंग, तीनों ही पेपर में, टीजीटी आर्ट्स में भी, नॉन मेडिकल में भी और मेडिकल में भी। इसके बाद जो है आपसे जो टीजीटी का जो थर्ड और फोर्थ सेक्शन होगा tgt tet का, आर्ट्स में वो आर्ट्स से रिलेटेड रहेगा, नॉन मेडिकल में नॉन मेडिकल से रिलेटेड रहेगा और जो मेडिकल है उसमें मेडिकल से रिलेटेड रहेगा।
तो 61 से 90 के बीच में इंग्लिश सेक्शन जो आर्ट्स वाले हैं उनसे इंग्लिश लिटरेचर और ग्रामर पूछा जाएगा, और सेक्शन फोर में 91 से 150 के बीच में क्वेश्चन होंगे, तो उसमें सोशल स्टडीज़ पूछी जाएगी, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यानी कि 30 क्वेश्चन जो हैं सेक्शन थ्री में वो इंग्लिश लिटरेचर और ग्रामर से हैं, और जो फोर्थ सेक्शन है उसमें 60 मार्क्स का जो क्वेश्चन है वो सोशल स्टडीज़ से पूछा जाएगा। और सेक्शन थ्री जो है, थ्री एंड फोर जो टीजीटी नॉन मेडिकल का है, वो जो है थर्टी क्वेश्चन सेक्शन थ्री में मैथमेटिक्स से होंगे, और सिक्सटी क्वेश्चन जो होंगे सेक्शन फोर में वो फिजिक्स और केमिस्ट्री से रिलेटेड होंगे। सेक्शन थ्री और फोर जो है टीजीटी मेडिकल में जो है वो उसमें सिक्सटी क्वेश्चन रहेंगे और जो है वो बॉटनी और जूलॉजी से पूछे जाएंगे। सेक्शन फोर में जो है वन ट्वेंटी वन से वन फिफ्टी के बीच में रहेंगे थर्टी क्वेश्चन, वो केमिस्ट्री से पूछे जाएंगे मेडिकल के टीजीटी में। और अगर बात की जाए तो जो स्टैंडर्ड रहेगा tgt tet का, तो जो चाइल्ड साइकोलॉजी डेवलपमेंट पेडागॉजी और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है वो एजुकेशनल साइकोलॉजी ऑफ टीचिंग और learn learning relevant to the age group of eleven to fourteen years उस पर फोकस रहेगी। और उसके बाद जो है वो फोकस होगा understanding the characteristics, needs and psychology of diverse learners, interaction with learners and and the attributes and qualities of good facilitator of learning. तो ये टीचर के बारे में क्वालिटीज़ हैं। और जो क्वेश्चंस है, क्वेश्चन जो अदर सेक्शन में पूछे जाएंगे वो जो है prescribe syllabus of the state for the जो हमारा हिमाचल स्टेट है, एचपी बोर्ड के जो क्लासेस सिक्स टू एट्थ है उनके स्टैंडर्ड से होंगे क्वेश्चंस। बट जो डिफ़िकल्टी लेवल उनका होगा वो लिंकेज जो भी लिंक होगा जो क्वेश्चन का वो up to plus two level भी हो सकता है। जो भी एचपी बोर्ड की बुक्स हैं उसके प्लस टू लेवल तक भी उसका डिफ़िकल्टी लेवल हो सकता है। तो स्ट्रक्चर और स्टैंडर्ड जो टेट शास्त्री के लिए हमारे पास रहेगा वो सेक्शन दो ही सेक्शन में मेंशन किए गए हैं। पहले सेक्शन में 120 क्वेश्चन है, वो शास्त्री डिग्री कोर्स के ऊपर बेस्ड होगा, जितने भी 120 क्वेश्चन है शास्त्री डिग्री कोर्स के ऊपर बेस्ड हैं। और सेकंड जो पार्ट है उसमें 30 क्वेश्चन होंगे जनरल अवेयरनेस से रिलेटेड, उसमें इंक्लूडेड है हिमाचल प्रदेश करंट अफेयर और एनवायरमेंटल स्टडीज से रिलेटेड। जो structure and standard of TET for LT है उसमें जो है हमारे पास दो ही सेक्शन है, इसमें भी 120 क्वेश्चन होंगे Hindi course of graduation level और 30 क्वेश्चन है general awareness of Himachal Pradesh current affairs and environmental studies. तो एल टी टेट जो स्टैंडर्ड रहेगा एल टी टेट का, लैंग्वेज टीचर का जो टेट है उसमें जो है Hindi course of graduation level of the H P U का जो स्टैंडर्ड है वो रहेगा।
अगर बात करें कि जेबीटी के जो टेस्ट है उसका स्ट्रक्चर क्या रहेगा, तो इसमें पाँच सेक्शन होंगे, थर्टी क्वेश्चन होंगे इसमें child development and pedagogy, teaching learning processes से, ये सेक्शन वन है। और सेकंड सेक्शन में जो है थर्टी क्वेश्चन होंगे इंग्लिश लिटरेचर एंड ग्रामर से। थर्ड सेक्शन में जो है थर्टी क्वेश्चन होंगे हिंदी लिटरेचर एंड ग्रामर से। फोर्थ सेक्शन में थर्टी क्वेश्चन मैथमेटिक्स से होंगे। फिफ्थ सेक्शन में thirty question social sciences, environmental sciences and general awareness, साथ में current affair including Himachal Pradesh के जो करंट अफेयर होंगे उन सबसे ये पूछा जाएगा फिफ्थ सेक्शन में। अगर बात की जाएगी जो पंजाबी लैंग्वेज टीचर का जो टेट है उसका क्या फॉर्मेट रहेगा, उसमें जो है एक सौ पचास क्वेश्चन होंगे और हर एक क्वेश्चन का एक मार्क होगा और ड्यूरेशन वही है टू एंड हाफ आवर। और टाइप्स ऑफ क्वेश्चन एमसीक्यू है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है और इसमें दो ही सेक्शन है, वन ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे पहले सेक्शन में पंजाबी कोर्स ऑफ ग्रेजुएशन के और थर्टी क्वेश्चन होंगे general awareness of Himachal Pradesh, current affair plus environmental studies. तो जो स्टैंडर्ड रहेगा वो रहेगा पटियाला यूनिवर्सिटी के जो ग्रेजुएशन लेवल होता है उस स्टैंडर्ड का रहेगा ये। और जो उर्दू का टेट है उसमें भी 150 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक क्वेश्चन के एक ही मार्क होगा और duration two hours and thirty minutes रहेगा। और इसमें भी दो ही सेक्शन है, 120 क्वेश्चन जो है इसमें उर्दू कोर्स ऑफ ग्रेजुएशन रहेंगे और 30 क्वेश्चन जो है general awareness of Himachal Pradesh include और करंट अफेयर साथ में एनवायरमेंटल स्टडीज़ रहेंगे। तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे सेक्शन टू में और स्टैंडर्ड रहेगा इसका Urdu course of graduation level of J and K university. तो इन सब में जो है चाइल्ड साइकोलॉजी और डेवलपमेंट पेडागॉजी और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जो है ये फोकस होगी educational psychology of teaching and learning relevant to the age group of six to eleven years. और इसमें जो है फोकस होगा understanding the characteristics, needs and psychology of diverse learners, interaction with the learners and the attributes and the qualities of good facilitator of learning. तो क्वेश्चन जो होंगे बाकी जो जितने सेक्शन होंगे उनमें क्वेश्चन होंगे जो प्रिस्क्राइब सिलेबस है हमारे हिमाचल बोर्ड में क्लास वन टू क्लास फाइव, पर इनके डिफ़िकल्टी स्टैंडर्ड जो है up to plus two level भी हो सकता है हिमाचल प्रदेश बोर्ड का जो प्लस टू लेवल तक जो भी सिलेबस है। वैलिडिटी जब हमारे पास बात की जाए तो इसमें वैलिडिटी का मेंशन इस बार जो किया गया है, हालांकि सेंटर का जो उसमें नोटिफिकेशन आई है, जो इन्होंने डिसीज़न हुआ है सेंटर का कि अब इसको भी लाइफ टाइम तक वैलिड किया जाएगा टेट को, बट इन्होंने अभी तक जो अभी नोटिफिकेशन हिमाचल बोर्ड ने निकाली है, धर्मशाला बोर्ड ने निकाली है, उसमें सेवन ईयर्स का ही इसमें मेंशन किया गया है। हो सकता है इसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा जब तक हमारा रिजल्ट आएगा, तो उसमें शायद मॉडिफाई हो गया है वो, मतलब इस तरीके से ना लिखा जाए कि सेवन ईयर्स के लिए वैलिड है। तो एप्लीकेबिलिटी इन्होंने बात की है कि school of the HP and state government local authority, ये सब जो है जितनी हिमाचल प्रदेश के अंडर जो है आता है उनके उन सब में ये एप्लीकेबल है।
और इन्होंने एज लिमिट की जो बात करी है तो कहा है कि एज लिमिट इसमें कोई अपर एज लिमिट नहीं है। तो ये सब इंफॉर्मेशन थी और आप देख सकते हैं कि एग्ज़ामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ बनाए गए हैं। आप अपने जो सब डिवीज़न है, रेवेन्यू सब डिवीज़न, उसके अलावा भी कहीं भी आप सेंटर चूज़ कर सकते हैं, उससे अलग जहाँ आप रहते हैं। इसके बाद जो है ये आपका जो लास्ट जो आपको एडमिट कार्ड आएगा वो चार दिन पहले एग्ज़ाम से आपको वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और आपको इन्फॉर्मेशन अगर हेल्पफुल लगी हो तो आप सब्सक्राइब करें चैनल को और लाइक करें वीडियो को, शेयर करें वीडियो को। Thanks for watching.